T V town के most popular actor Karan Mehra अपनी वाइफ nisharawal के साथ टूटे रिश्ते को लेकर, झगड़ों को लेकर, पुलिस केस को लेकर बुरी तरह फंस गए हैं और इन सब के बीच टीवी के कई एक्टर्स के रिएक्शन सामने आ रहे हैं। तो वहीं आपको बता दें, हमारी इस रिपोर्ट में आज सीरियल yeh rishta kya kehlata hai में नैतिक सिंघानिया का जब रोल प्ले कर रहे थे karanmehra, ये बात तब की है जब नैतिक के रोल से अलविदा कहकर karanmehra ने शो को क्विट किया था। सवाल उठे थे, क्या hina khan से परेशान थे karanmehra, या फिर karanmehra और हिना के बीच की मतभेद इतनी बढ़ गई कि शो को क्विट करना ही पड़ गया। वेल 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 दोनों ही सेट पर अच्छे दोस्त नहीं थे। इस बात को तो करण ने ही नहीं बल्कि hina khan ने भी स्वीकार किया। हिना करण के एक आदत से बहुत परेशान थी। वो प्रोफेशनल बहुत थे लेकिन बिल्कुल भी फ्रेंड जोन में नहीं आते थे। काम के अलावा उन्हें कोई भी बात में दिलचस्पी नहीं थी hina khan के साथ। hina khan ने कहा बहुत ज़्यादा ओपन होने की ज़रूरत है karanmehra को, वो ओपन बिल्कुल भी नहीं थे। तो आपको बता दें, हमारी इस खास रिपोर्ट में एक बार फिर से आज hina khan ने karanmehra को लेकर कहा था कि ओपन होने की ज़रूरत है, इसलिए क्योंकि karanmehra और hina khan सेट पर तो नज़र आते थे लेकिन जो को स्टार वाली बॉन्डिंग थी वो शो में एक दूसरे के हस्बैंड वाइफ का रोल प्ले करने के बावजूद रियल लाइफ में अच्छे दोस्त तक नहीं बन सके। बिल्कुल भी शो के बाद इन्होंने कभी एक दूसरे के बारे में बातचीत करना नहीं चाहा। शो को क्विट करने के बाद हिना और करण दोनों ही एक दूसरे के मैटर में कोई दिलचस्पी दिखाते कभी नजर नहीं आए और यही कारण है कि आज भी निशा संग अपने झगड़े को लेकर करण जब तमाम एलिगेशंस का सामना कर रहे हैं कि निशा पर वो हाथ उठाते थे, तो ऐसे में hina khan ने karanmehra अपने को स्टार का सपोर्ट तक नहीं किया है, जिससे मालूम चलता है कि वाकई इनका रिश्ता कितना बिगड़ चुका है। next nine news से तृप्ति की रिपोर्ट।